इस वीडियो में हम आपको Clausius clapeyron equation बताने वाले हैं। यह मोस्ट Important question है 2020 के लिए, क्योंकि यह एग्जाम में हर साल पूछा गया है। यह very very most important question है, क्योंकि यह आपसे इसका जो इक्वेशन आता है वह भी एक नंबर में पूछा जाता है और यह एक बार शॉर्ट में और एक बार लॉन्ग में, लगभग यह हर साल आता है और एक नंबर में इसका जो ड्राइव करेंगे इस क्वेश्चन आएगा वह भी पूछा जाता है एक नंबर में। तो चलिए पहले आप Clausius clapeyron equation कैसे ड्राइव करेंगे इसका derivation हम आपको बताएंगे, फिर उसका जो इक्वेशन आता है वह, और आपको हम एक एक स्टेप बताएंगे कि कैसे डिराइव करेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं Clausius clapeyron equation. उससे पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि ऐसी वीडियो आपसे मिस न होने पाए और हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। देखिए Clausius clapeyron equation कैसे डिराइव करेंगे। Suppose phase A is pure substance reversibility converted phase B and both phase equilibrium at temperature and pressure. देखिए यहाँ पर दो फेज हैं, यहाँ पर एक फेज ए है जो कि प्योर सबस्टेंस है, वह रिवर्सिबिलिटी कन्वर्ट हो जाता है फेज बी में, both phase equilibrium at temperature and pressure. देखिए ए एक प्योर सबस्टेंस है जो रिवर्सिबिलिटी कन्वर्ट होता है किसमें, बी में, फेज बी में, और टेम्परेचर प्रेशर दोनों इक्विलिब्रियम है किस पर, temperature T and pressure P पर। Both phase equilibrium at temperature T and pressure P पर। और the free energy, the free energy initial state A is G A, जो यह इनिशियल स्टेट है इसकी एनर्जी फ्री एनर्जी जो है Gibbs free energy G A and final state B, इस बी की final state B is G B per mole, और जी की जो फाइनल एनर्जी है वह जी बी हो जाएगी। फिर से सुन लीजिए कि देखिए यहाँ पर एक फेज ए है जो प्योर सबस्टेंस है, रिवर्सिबिलिटी कन्वर्ट होता है फेज बी में, किस पर, temperature T and pressure P पर, दोनों इक्विलिब्रियम में है। जो इनिशियल स्टेट की फ्री एनर्जी, इनिशियल स्टेट मतलब ए की फ्री एनर्जी जी ए है और फाइनल स्टेट बी की फ्री एनर्जी जी बी है, किस पर, पर मोल, पर मोल पर। और since both phase equilibrium, both phase equilibrium पर हैं तो जो इनकी Gibbs free energy G A है यह भी इक्वल हो जाएगी G B. इसको देखिए यह लार्ज अमाउंट को रिप्रेजेंट करता है जी ए और जी बी, लेकिन स्मॉल अमाउंट में कैसे आप इसको रिप्रेजेंट करेंगे, डेल्टा लगा देंगे। डेल्टा क्या रिप्रेजेंट करता है, स्मॉल को, और D G, D G B, इसको equation one. But we know that, आप जानते हैं, यहाँ पर लिखिए but we know that, but we know that, लेकिन हम जानते हैं, हमने आपको एक जो है Clausius clapeyron equation इसके पहले एक पढ़ाया था हमने इक्वेशन आपको कि डी जी, इसके पहले एक वीडियो हमने बनाई थी D G equal to V D P, V D P minus S D T, इसको इक्वेशन टू, ये हमने बताया था आपको इसके पहले। फिर फॉर फेज ए, यह इक्वेशन हमने आपको इसके पहले बताया था Helmholtz equation, Gibbs free energy और हेल्महोल्ट्ज इक्वेशन में आप उसको देख लीजिए। फिर for, for phase A, for phase A, phase A के लिए देखिए यह इक्वेशन यहाँ ए लगा देंगे, फिर यहाँ पर ए लगा देंगे, यहाँ यस, तो यह फेज ए के लिए हो जाएगा। इसी को देखिए कैसे लिखेंगे, डी जी फेज ए के जैसे फॉर इनिशियल स्टेट के लिए हम यहाँ जी वन लिखते थे, तब यहाँ फेज ए के लिए क्या लिखेंगे, जी ए। सेम उसी तरह इक्वल टू भी है तो वी ए, डी पी है तो डी पी, माइनस यस है तो यस ए, डी टी को डी टी लिखिए। फिर इसको क्या करिए, इक्वेशन थर्ड बना लीजिए। इसी तरह फॉर फेज, इसी तरह फॉर फेज, फेज बी के लिए इसी तरह कैसे कर लेंगे, इस, इसी इक्वेशन को फेज बी में लिखना हो तो D G B phase B equal to V B D P, same उसी तरह माइनस यस है तो यस बी डी टी, इसको इक्वेशन फोर बना लीजिए। इसके बाद देखिए दोनों क्या हैं, यहाँ पर इक्विलिब्रियम में एग्जिस्ट कर रहे हैं, तो आप लिखेंगे एट इक्विलिब्रियम, एट आप एग्जाम में ऐसे ही लिखेंगे एट इक्विलिब्रियम, मतलब फ्रॉम इक्वेशन वन, फ्रॉम देखिए D G A, D, D G A और डी जी बी, यहाँ इक्वेशन वन में देखिए डी जी ए और डी जी बी क्या इक्वल पोजीशन पर है, तो डी जी ए की वैल्यू लिखेंगे हम इस साइड और डी, डी जी बी की वैल्यू इस साइड, सेम उसी तरह लिखेंगे फ्रॉम इक्वेशन, वन। तो देखिए इस साइड क्या है, डी जी ए है, तो डी जी ए की वैल्यू यहाँ है, तो यहाँ पहले आप लिख लीजिए V A D P minus S A D T equal to, देखिए यहाँ पर डी जी बी है तो D G B equal to इतना है, आप यहाँ पर इसको लिख लीजिए। तो वी बी डी पी है तो D P minus S B D T है तो एस बी डी टी। इसके बाद अब इसके बाद जो फाइनल स्टेट में से इनिशियल स्टेट को घटा देंगे तो देखिए भी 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 यह फाइनल स्टेट है, फाइनल स्टेट में से इनिशियल स्टेट क्या है, मतलब फेज बी में से फेज ए को हम घटा देंगे, घटाएंगे तो यह फेज बी मतलब फेज बी है, फेज ए में से घटा देंगे तो भी ए, फेज बी में से माइनस करेंगे फेज ए, और क्या डी पी है, डी पी और डी पी, तो यहाँ पर डी पी लिख लीजिए। इसके बाद इक्वल टू देखिए यहाँ पर यह क्या है, फेज बी है, फेज बी में से माइनस यस घटा दीजिए और डी टी है तो डी टी। यह समझ में आया आपको। फिर इसके बाद क्या करेंगे, यहाँ पर यह डी पी है तो डी पी को आप यहाँ पर लिखिए, और यह डी टी है इस साइड इंटू में है, इस साइड आएगा तो डिवाइडेड में हो जाएगा, इक्वल टू है तो इक्वल टू, फिर S B S B A, S B है तो आप यहाँ पर S B minus S A bracket में, और यह वाला आपका अपान में आ जाएगा तो V B minus V A, इतना आया आपको समझ में। फिर D P upon D T equal to, देखिए जैसे हम S two minus S one equal to delta S लिखते थे, सेम उसी तरह S B, S B minus S one मतलब फाइनल फेज ए में से फेज बी घटाएंगे तो इसका डिफरेंस डेल एस लिख सकते हैं, ये हमने आपको पहले ही बताया था। फिर उसके बाद उसी तरह यह वॉल्यूम भी माइनस बी में से घटा का डिफरेंस लिखेंगे डेल्टा भी। यह आपका इक्वेशन फाइव, क्योंकि फोर ऊपर हो चुका है। तब उसके बाद एक इक्वेशन हम जानते हैं, थोड़ा आप दूर दूर लिखिएगा। उसके बाद हम एक इक्वेशन जानते हैं, we know that, we know we know that कि डेल्टा एस बराबर, हम जानते हैं कि डेल्टा एस बराबर एक इक्वेशन होता है delta H upon T, delta H upon T. अब यही डेल एस की वैल्यू कहाँ रख देंगे, यहाँ पर, मतलब putting the value of del S in equation five. तो चलिए हम आपको यहीं पर दिखा रहे हैं, या आप लिख सकते हैं कि इक्वेशन फाइव बिकम्स, देखिए हम यहाँ पर लिख दें, देखिए इक्वेशन फाइव बिकम्स मतलब जो ये फाइव है यहाँ पर डेल, डेल्टा एस बराबर क्या रख देंगे, डेल एच अपान टी, तो आपका जो Clausius clapeyron equation है वह आ जाएगा। देखिए रखिए क्या है, D P upon D T equal to del S है, डेल एस के जगह हमको क्या लिखना है, डेल्टा एच अपान टी लिखना है, डेल्टा एच अपान टी, और क्या है डेल्टा भी पहले से ऑलरेडी है। फिर उसके बाद क्या करेंगे, D P upon D T, del H है तो डेल एच और टी है तो टी। अब देखिए डेल वी, डेल वी को हम V two minus V one लिख सकते हैं, आप जानते हैं, या V one minus V two को हम डेल वी लिख सकते हैं, तो डेल वी की जगह V one, V two minus V one भी लिख सकते हैं। तो आप यहाँ पर V two minus V one लिखेंगे और यही आपका Clausius clapeyron equation है। दो हज़ार सोलह के entrance B H U M S C entrance में यह पूछा गया है Clausius clapeyron equation क्या है, तो आप यही बताएंगे। This is called Clausius Clapeyron equation, this is called Clausius clay Clausius Clapeyron, Y R O N, Clausius Clapeyron equation. यह बी एच यू के एंट्रेंस में पूछा है और आपसे एक नंबर में पूछा जाता है यही इक्वेशन कि write, write down Clausius Clapeyron equation. तो आपको जहाँ दिक्कत हो आप एक बार कमेंट करिए, हम आपको फिर से वीडियो बनाएंगे। तो फ्रेंड्स यदि आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो आप एक बार लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि ऐसी यूजफुल वीडियो आपसे मिस न होने पाए। चलिए अगली वीडियो में हम आपको एक और महत्वपूर्ण क्वेश्चन बताने वाले हैं, और यदि आपको किसी टॉपिक पर वीडियो चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए।